हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel itsGkguru Ji में। तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट को। इससे पहले मैंने एक पार्ट अपलोड कर दिया है, अगर आपने उस पार्ट को नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप उसे देख सकते हैं। या फिर जो 400 क्वेश्चन की प्लेलिस्ट हमने बनाई है उसमें से आप उस पार्ट को देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की क्लास को। हमारा जो आज का क्वेश्चन है, यदि एक की पावर तीन प्लस दो की पावर तीन प्लस तीन की पावर तीन अप टू दस की पावर तीन, अगर इन सभी का हम जोड़ करें तो हमारे पास कितना दिया हुआ है, तीन हज़ार पच्चीस। तो दो की पावर तीन प्लस चार की पावर तीन प्लस छः की पावर तीन अप टू अगर बीस की पावर तीन तक चलें तो उसका जोड़ जो है क्या होगा, ये हमें बताना है। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या दिया हुआ है, एक की पावर तीन प्लस दो की पावर तीन प्लस तीन की पावर तीन प्लस अप टू दस की पावर तीन, इसकी वैल्यू हमें दी हुई है तीन हज़ार पच्चीस। कितनी दी हुई है, तीन हज़ार पच्चीस। दूसरी जो संख्या दी हुई है हमें दो की पावर तीन प्लस चार की पावर तीन प्लस छः की पावर तीन प्लस अप टू बीस की पावर तीन, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो इसमें से हम क्या करेंगे, दो की पावर तीन को कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एक की पावर तीन प्लस दो की पावर तीन प्लस तीन की पावर तीन प्लस अप टू इस तरह से चलता जाएगा, और यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा दस की पावर तीन बराबर में हमें निकालना है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। अब हमें पता है दो की पावर तीन कितना होता है दोस्तों, आठ। दो की पावर तीन कितना हो गया, आठ। इसकी वैल्यू हमारे पास दी हुई है कितनी है, तीन हज़ार पच्चीस, वो हम यहाँ पे पुट कर देंगे तीन हज़ार पच्चीस। अब इसे हमें मल्टीप्लाई करना है, तीन हज़ार पच्चीस, तीन हज़ार पच्चीस को आठ से मल्टीप्लाई करना है। आठ से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ पाँचे चालीस, चार हासिल हुआ, आठ दुए सोलह और चार बीस की जीरो, फिर यहाँ पे दो, आठ तिये चौबीस। तो दोस्तों कितना आ गया, चौबीस हज़ार दो सौ। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक से सौ तक की गिनती में अंक दो दहाई के स्थान पर कितनी बार आता है? आपको बताना है कि एक से लेकर सौ तक की गिनती के अंदर जो दो है वो दहाई के स्थान पर कितनी बार आता है। तो दोस्तों 20 से जो है दो दहाई के स्थान पर शुरू हो जाता है, ये इकाई है, ये है दहाई। तो 20 के बाद 21, 22, अप टू ये चलता रहता है कब तक, उनतीस तक। उनतीस के बाद 30 आ जाता है, जो कि हमें नहीं लेना है। हमसे पूछा गया है कि दो जो है दहाई के अंक पर जो है दहाई के स्थान पर कितनी बार आता है। तो नौ तो हो गया दोस्तों ये एक से लेकर नौ तक प्लस एक बीस वाला, कितना हो गया टोटल, टोटल हो गया दस। कितना हो गया दोस्तों, दस। ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों रेलवे एनटीपीसी के अंदर अंदर जो है पूछे गए हैं। आप देख सकते हैं 2016 के अंदर फर्स्ट पाली के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संख्या प्रणाली में 14,528 को एक संख्या से विभाजित करने पर सुरेश को भागफल तिरासी और शेषफल जो है तीन प्राप्त होता है। भाजक क्या है, हमें निकालना है भाजक। तो दोस्तों हमारे पास संख्या दी गई है चौदह हजार पाँच सौ अट्ठाईस। चौदह हजार पाँच सौ अट्ठाईस को जब किसी संख्या से, यानी ये संख्या हमें पता नहीं है क्या है ये, ये है हमारा भाजक। किसी संख्या से भाग किया जाता है तो भागफल हमें कितना प्राप्त होता है, 83, तिरासी। ये क्या है, भागफल। जब इसे सॉल्व किया जाता है तो रिमाइंडर हमारे पास कितना बचता है, यानी शेषफल बचता है तीन। अब दोस्तों हमें पता है कि इन दोनों की अगर हम मल्टीप्लाई करें और जितना भी रिमाइंडर है उसे अगर हम प्लस कर दें तो वो हमें इसके बराबर प्राप्त होना चाहिए। तो बस इसे हमें सॉल्व करना है। X मल्टीप्लाई तिरासी प्लस तीन इक्वल टू में हमें क्या प्राप्त होना चाहिए, चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस। कितना प्राप्त होना चाहिए, चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस। इसे अब हमें सॉल्व करना है। तिरासी एक्स, ये जो है प्लस का तीन, ये उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का तीन। माइनस का तीन हमें इसमें से कर देना है।
जब हम इस अट्ठाईस में से तीन माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा पच्चीस। इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, x को इधर रखना है, चौदह हज़ार पाँच सौ पच्चीस यहाँ पे हमारे पास आ गया, इधर है हमारे पास तिरासी। इसे हमें क्या कर देना है, सॉल्व कर देना है। जब हम इसे पूरी तरह से सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा दोस्तों, कटने के बाद हमारे पास आ जाएगा एक सौ पचहत्तर। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ये कैलकुलेशन आप खुद से कर सकते हैं। अगर किसी को किसी प्रकार की दिक्कत आती है इसमें तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं इसे आपको सॉल्व कर कर बता दूंगा। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, एक सौ पचहत्तर। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकों तीन सात जीरो और नौ से निर्मित चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर क्या होगा यदि संख्याओं में अंकों का प्रयोग सिर्फ एक बार हो। तो दोस्तों क्या करना है, हमें संख्याएं दी गई हैं, तीन अंक दिए गए हैं, सॉरी तीन सात जीरो नौ, ये अंक हमें दिए गए हैं और हमसे कहा गया है कि इनसे एक बार प्रयोग कर कर सबसे बड़ी संख्या बनानी है और सबसे छोटी संख्या बनानी है और उनका जो है अंतर हमें बताना है कि अंतर कितना होगा। तो दोस्तों पहले सबसे बड़ी संख्या बनाएंगे। तो सबसे बड़ी संख्या बनाने के लिए हमें क्या करना है, जो भी अंक बड़ा है उसे पहले लिखना है, उसके बाद छोटा अंक लिखना है, उससे छोटा, फिर उससे छोटा और फिर सबसे छोटा। इस तरह से ये जो संख्या बनी है ये है सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या। अब हमें बताना है सबसे छोटी संख्या। सबसे छोटी संख्या बनाने में जो स्टूडेंट गलती क्या करते हैं दोस्तों, वो जीरो को पहले लिख देते हैं, उसके बाद क्या करते हैं तीन सात नौ। ये दोस्तों चार अंकों की संख्या नहीं है क्योंकि इसमें इस जीरो को काउंट नहीं किया जाता है, तो ये संख्या जो है ये गलत हो जाएगी। अब देखते हैं कि सही तरीके से इस संख्या को कैसे हमें बनाना है। देखते हैं कि इसे सही तरीके से इसकी संख्या हम कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम लेंगे तीन को, उसके बाद जीरो, उसके बाद हम लेंगे सात, उसके बाद नौ। ये क्या होगी दोस्तों, सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी।
अब दोस्तों हमें क्या करना है, इनका माइनस करना है, क्योंकि हमें इसका माइनस पूछा गया है कि इनका अंतर क्या होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, एक, यहाँ पर बचा है दो, इधर से हम एक हासिल करेंगे इसे, तो यहाँ पर हो जाएगा बारह, बारह में से सात गया हमारे पास आ जाएगा पाँच। उसके बाद यहाँ पर बचा है छः, ये छः का छः यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर बचा हुआ है नौ, नौ में से तीन गए छः, तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, छः हज़ार छः सौ इक्वंजा। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह पॉइंट जीरो पाँच चार तीन में अंक तीन का स्थानीय मान कितना है। हमारे पास संख्या दी गई है बारह पॉइंट जीरो पाँच चार तीन, इसमें हमसे पूछा गया है कि तीन का स्थानीय मान क्या है। तो दोस्तों अब सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि स्थानीय मान क्या होता है और उसे किस तरह से निकाला जाता है। दोस्तों दो तरह के मान होते हैं, एक होता है स्थानीय मान और एक होता है फेस वैल्यू, यानी प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू। फेस वैल्यू क्या होता है दोस्तों, फेस वैल्यू हमेशा वही संख्या होगी जिसे हमसे पूछा जाए कि दो का फेस वैल्यू क्या है तो हमेशा क्या होगा दो, तीन का फेस वैल्यू पूछा जाए तो तीन, यानी वही संख्या होगी जिससे हमें पूछा गया है। जैसे तीन का अगर हमसे पूछा जाए तो उसकी फेस वैल्यू कितनी होगी तीन, चार की फेस वैल्यू पूछी जाए तो चार की फेस वैल्यू क्या है चार, यानी वह संख्या खुद उसका क्या है फेस वैल्यू है। इसके बाद हमसे पूछा जाता है स्थानीय मान, जैसे हमारे पास संख्या है, इसमें हमसे पूछा गया है कि पाँच का स्थानीय मान क्या है। तो हम हमें क्या करना है दोस्तों, इस पाँच को यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद जितने भी अक्षर हैं उतनी हमें क्या लगा देनी है जीरो, यानी कितना आ गया हमारे पास पाँच सौ। तो पाँच का स्थानीय मान कितना हो जाएगा हमारे पास पाँच सौ। इस तरह से हम जो है स्थानीय मान निकाल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को हमें किस तरह से सॉल्व करना है हम देख लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमारे पास दिया गया है तीन, तो तीन को यहाँ पे लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों तीन का स्थानीय मान हमारे पास आ गया तीन, क्योंकि इसके बाद कोई भी संख्या नहीं है तो यहाँ पे जीरो वगैरह कुछ भी नहीं लगेगा। इसके बाद हमारे पास पॉइंट दिए गए हैं, उतने पॉइंट जो है छोड़ के हमें बटे में जो है पॉइंट हटा के जीरो लगा देनी है। तो कितने पॉइंट के पहले कितने हैं अक्षर, एक दो तीन चार, पॉइंट के बाद अक्षर कितने हैं? एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ पे क्या रखेंगे हम? एक, दो, तीन, चार। पॉइंट हटाएंगे तो इसका क्या बन जाएगा? वन। यानी कितना आ गया हमारे पास? तीन बटे दस हज़ार। कितना आ गया दोस्तों? तीन बटे दस हज़ार। एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, संख्या हमारे पास दी गई थी बारह पॉइंट जीरो पाँच चार तीन। हमसे पूछा गया है तीन का स्थानीय मान क्या होगा, तो तीन को इसी तरह से हमें लिख देना है। उसके बाद इस पॉइंट को जब हम हटाएंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा? पॉइंट का हमारे पास आ जाएगा वन। पॉइंट के बाद कितने जो है अक्षर हैं? एक, दो, तीन, चार। उतनी भी हमें क्या लगा देनी है यहाँ पे? जीरो। ये हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार हज़ार सात सौ चौवालीस लोगों में बराबर बराबर बांटने के लिए एक लाख उनंजा हज़ार दो सौ पचास रुपये में कम से कम कितने रुपए और मिलाने की आवश्यकता है? यानी इन रुपयों को अगर हम इतने लोगों के अंदर बराबर बराबर बांटें तो इसमें कम से कम कितने रुपए और मिलाने पड़ेंगे। तो इस तरह का क्वेश्चन जब भी आपको सॉल्व करना हो तो आपको क्या करना है, कितने लोगों में बांटना है? चार हज़ार सात सौ चौवालीस रुपये कितने हैं हमारे पास? एक लाख उनंजा हज़ार दो सौ पचास। आपको क्या करना है, इसे भाग देना है। जब आप इसे भाग देंगे तो हमारे पास बच जाएगा इक्कीस सौ छियासी। इक्कीस सौ छियासी जो है ये हमारे पास रिमाइंडर बचेगा। और आपको इसके बाद क्या करना होता है, ये जो संख्या है इसमें से इस रिमाइंडर को क्या करना है, माइनस करना है। इसमें से माइनस करेंगे इक्कीस सौ छियासी को। जब हम इसमें से इक्कीस सौ छियासी को माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा पच्चीस सौ अठवंजा, यानी पच्चीस सौ अठवंजा रुपये इसमें और मिलाने पड़ेंगे, जिससे क्या है चार हज़ार सात सौ चौवालीस लोगों के अंदर जो है बराबर में बट जाएगा। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।